पाकिस्तान के स्टार गेंदबाज हारिस राउफ के लडाई का वीडियो हर जगा वाइरल है हमने भी आपको ये खबर दिखाई और बताया कि उस वीडियो में क्या कुछ हुआ लेकिन उस खबर पर अब लेटिस्ट डेवलप्मेंट ये है कि उस लडाई पर फैंस के साथ हुए विवाद पर हारिस राउफ ने अपना जवाब दे दिया है हारिस राउफ ने क्या कहा ये तो आपको बताऊंगा लेकिन उस से पहले उस वीडियो की थोड़ी सी ज़लकिया आपको दिखा रहेते हैं ताकि पूरा मामला क्या है ये आपको पता चल जाए दरसल हुआ ये था कि अमेरिका में एक फैन ने हारिस राउफ से एक तस्वीर मांगी एक सेल्टी मांगी जिसके लिए हारिस राउफ तयार नहीं थे क्योंकि वो अपनी पतनी के साथ यूएस में घूम रहे थे और इसी दौरान उस फैन ने हारिस राउफ के साथ बत्तमीजीर की और उसके साथ गाली गलोज किया जिसके बाद हारिस राउफ अपना गुस्ता नहीं समाल पाए, आपे को कंट्रोल में नहीं कर पाए और वो उस फैन को मारने के लिए दौड पड़े हलाकि ICC के वॉलेंटियर्स और जो बॉडी गार्ड्स थे उन्होंने हारिस राउफ को रोका और इसके बाद हारिस राउफ के साथ उस फैन की थोड़ी सी कहा सुनी हुई इसके बाद ये मामला ठंडा पड़ गया इस पर अब हारिस राउफ ने क्या बयान दिया है आपको वो दिखाते हैं सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर हारिस राउफ ने इस वीडियो के वाइरल होने के बाद क्या लिखा वो देख लीजिए मैंने ये फैसला किया था कि मैं इस मामले को सोशल मीडिया पर नहीं लाऊंगा लेकिन चुकि अब ये वीडियो बाहर आ चुका है तो मुझे लगता है कि मुझे इस परिस्थिती के बारे में आप सभी इसको बताना चाहिए पबलिक फिगर होने के नाते हमें जनता से हर तरीके का सीड़ बैक मिलता है वो अपनी राय अपना सपोर्ट या फिर अपनी आलोचना हमें दे सकते हैं लेकिन जब बात मेरे परिवार और मेरे माता पिता पर आएगी तो मैं बिलकुल भी उसका जवाब देने से पीछे नहीं हटूंगा हर किसी को लोगों के प्रती और उनके परिवारों के प्रती इज़त दिखानी चाहिए वो चाहे वो किसी भी प्रोफेशन से हो चाहे वो कुछ भी करते हो हारस राउफ ने अपने जबाब में साफ तौर पर कहा कि पहले फैंस ने उनके परिवार को उनके माता पिता को गंदी और भद्धी भद्धी गालिया दी जिसके वज़े से वो भड़क गए और फैंसे हाता पाई करने तक के लिए वो दोड़ते हुए उस फैंस के पास चले हाला कि अगर बात करें तो फैंस की इसमें बिलकुल गल्ती नजर आती है और शुरुआत में ही इस वीडियो के शुरुआत में ही आप अगर सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि फैंस जो है वो हारिस राउफ के माता पिता के खिलाफ कुछ गालियों का इस्तमाल कर रहे है जो नहीं करना चाहिए था जिससे फैंस को बचना चाहिए था हला कि हारिस राउफ ने जिस तरीके से सिचुएशन को समझालने की कोशिश की वो भी बेहत खराब था वो दोड़ते हुए अपने चपल फेकते हुए दोड़ते हुए फैंस की तरफ जो है वहाँ पर गए और साथ ही एक उनको इंडियन होने का टैग भी दे दिया जबकि वो फैन पाकिस्तानी था जबकि भारती फैंस आम तोर पर काफी मज़े से काफी अच्छी तरीके से पेश आते हैं और अगर आप देखें तो इंडियन फैंस इस तरीके की आम तोर पर पाकिस्तानी फ्लेयर के साथ गाली गलोच नहीं करते